दियर स्टूडेंस वेल्कम बाक टू मेरेजेन ओवर्सीज हम सब जब यूएस उनिवर्स्टीज में अंडेक्राइट के लिए स्पेशली आप्लिकेशन लॉज करते हैं तो हम सबने यह देखा होगा कि अलग-अलग टर्म्स होते हैं जैसे मेजर होता है अब यह जो अलग-अलग वर्ड्स हैं इन सबका मतलब क्या होता है कुछ तो होता है तब ही उनिवर्स्टीज में डाला है देखें यह वर्ड्स जो है ना टेखनीकली देखा जाये तो इनमेए कोई जाजा फर्क नहीं है इनके मतलब आल्मोस्ट सेम है लेकिन सिर्फ युनिवर्सिटी उसको कोई उसे अकाटमिक मेजर बोल देता है कोई उसे इसे चौन्सिंटरशन बोल देता है कोई उसे major concentration बोल देता है, तो सबके अलग-अलग terms है वो, तो अगर technically मैं आपको समझाओ, इसका मतलब क्या होता है, वो ये होता है कि जैसे आपके पास 6 subject है, अब 6 subjects में से आप अगर specialization लेना चाहते हो computer science की, और आप साथ में फ़ड़का business के भी courses लेना चाहते हो, तो आपके जो 3 subjects है, out of 6, they have to be related to computer science only, मतब जो आपका major है, उसके at least 50% subject तो होने चाहते है, minimum 50% याली, उससे जाधा हो सकते हैं, पर उससे कम नहीं हो सकता, अगर उससे कम है, तो आपके major नहीं है, अगर उससे जाधा है, then only it's your major, और major हमें कब define करना होता है, आप first year में भी अपना declare कर स कर सकते हैं, officially, आपके पास 2 साल का time होता है, decide करने का कि आपको कौन सा major चाहिए, उससे पहले आप अपने मिसलेनिया subjects लेके undecided major में pursue कर सकते हैं, अपना अंडर्गराई, जैसे कि हम सबको पता है कि spring intake के applications open हो चुकी है, तो अगर आप टाइम लिए अप्लाई करके जल्दी करना चाते हैं, तो आप हमारी किसी ब्राश को भी विजिट कर सकते हैं, और अगर आपकी कोई basic security है, तो आप हमारे वीडियो के नीचे comment भी कर सकते हैं, तो I hope जो आज मैंने आपका confusion दूर किया है, आपके लिए कापी helpful दा होगा, ऐसी और useful videos पानल के हमारे चानल को subscribe करें औ AD किуд thấy और आपके हैं नेक्स वीदगार isso, और मुझा कर साथक्व थाओ, आपशकथ क्या होगा है।